जीवन में बहुत गम है गम कभी भी कम नहीं लगते हमेशा हमें अपना दुख बड़ा और दूसरों का छोटा लगता है हमेशा अपनी तक्लीफ जादा और दूसरों की बड़ी लगती है आज मैं कह रहा हूं सिर्फ और सिर्फ एक लोटे में ये सामगरी उल्टा करके रख दीजिए मात्र इतना करने से आपका रिस्ता चुटकी बजागे ठीक हो सकता है आपका रिस्ता आपका सम्मंध आपका लब आपका प्यार आपका रिलेशन आपकी साधी सुदा लाइंस तक्काल होगी ठीक लोटे के अंदर से आवाज आएगी जानियों पूरा का पूरा व आप देख रहे हैं लाव विद एस्ट्रॉलजी आपका बहुत स्वागत करता हूं लव विद एस्ट्रॉलजी में लविद एस्ट्रॉलजी में आपके अपने जीवन में प्यार भरा जाता है लविद एस्ट्रॉलजी में आपको आपसे लिएजाता है लकट एस्ट्रॉल-जीमें 100% प्रतिशत आपको मजबूत किया जाता है यहां पिछले 20 सालों में अभी तक 21,4,0,0,000 धन्यबादств कि यहां बड़े-बड़े गरंत हो का सिर्च होता है बड़े-बड़े गरंत बड़े-बड़े सास्त्र और पुराल adjust किया जाता है और आपके साथ सभाबी कि प्रभ्वाव कि इतना बड़ा कि बड़े से बड़ा कोई विज्ञानी बिर दूर को दूर और ही परापर में आपको दिया जाता है ध्यान रहे तुम लोग किसी जलाबे में मत पस जाना ऐसे किसी भी आडंबर और प्रपंची के चक्कर में फस्वत जाना ध्यान रहे तुम्हारा एक किया हुआ कमेंट उसके उपर बहुत सारे मैसेज आएंगे तुम्हारे पास प्रवित मत होना क्योंकि ये लोग धूर्थ हैं ये सब गंदे लोग हैं ये सिर्फ भ्रमित करेंगे आपको आप कंफ्यूज मत हो जाना तुम्हारे किये हुए कमेंट पर अगर कमेंट आता है अच्छा या बुरा वाइट कीजिए तुम्हारे कमेंट पर कोई क्यों कमेंट कर रहा तक तुम्हारे गुन का आदेश ना हो बहुत ध्यान से समझना यह उपें प्लेटफॉर्म है यहां पर बहुत पहरूप यह लोग है यहां राहो के तुकि कोई कमी नहीं है यहां कोई भी आपको भ्रवित कर सकता है ब्रवित मत होना क्योंकि दुनिया बहुत भूरंगी है य यहां 95% प्लेस सक्सेजरेट है दुनिया में बहुत सारे मांत्रिक तांत्रिक यहां आके काम करवाते हैं तुम कहां जाना चाहते हूं उसके लावार आज मैं कह रहा हूं एक लोटे में सामगरी रखकर उल्टा रख देना अंदर से कुछ आवा जाएगी और तुम्हारा काम ह होगा आज मैं कहना हूं ऐसा करके ऐसा ऐसा जो भी कुछ आज मैं बता रहा हूं यह कर लेना तुम्हारा रिस्ता सुदर जाएगा तुम्हारा संबंद मदूर हो जाएगा तुम्हारा प्यार तुम्हारा रिलेशन तुम्हारी अपनी निजी लाइफ पूरी तरह से ठीक हो जब मैं चुन-चुन कर एक एक लोगों को ठीक कर रहा हूँ तो बहुत सारे प्रपन जाए हमारे साथे अब तो नहीं आते पहले बहुत आते थे आप क्या कर रहे हो, आप क्या बन गए हो, आप कैसे लोगों की बात करते हो मैंने का मैं जैसा भी कर रहा हूँ मुझे पता है मैं क्या कर रहा हूं और कैसे क्या हो रहा है उसका अफल लोगों के जीवन में जिस इस्तर का परिवर्तन आ रहा है उस इस्तर का परिवर्तन जिस तुमें कोई कथा भागवत नहीं नहीं कर रहा है बहुत अच्छा विभाग है लेकिन वहां और बहुत लोग है जो ये काम अच्छा कर सकते हैं मैं तो अपने बच्चों को ससुराल भेजने की ओर बात कर रहा हूँ लड़कियों को भी ससुराल भेज रहा हूँ और लड़कों को भी ससुराल भेज रहा हूँ किसी को दूलन बना कर भेजता हूँ किसी को दूलन लेने के लिए भीजता हूँ और जो बच्चे ससुराल में है उन्हें सुखी संप्रंत साली उनका जीवन संप्रंत साली हो उनका जीवन खुशाल हो उस पर प्रयत नगर रहा हूँ मैं अक्सर कुछ गुर्मुना के सुनाता हूँ तो बोजपूरी इत्यान में यहिस्ट समझना मेरी भाषा है भौजपूरी थोड़ी सी मुझे ऐसा प्रसनली लगता है कि थोड़ी रिच भासा है रिच का मतलब समस्कृती में और किसी चीज़ें नहीं हो सकता है कि वो भाशा एक किसी को समक्म समझा तीसरा बुंदेल खंड के ब्रदी थोड़ा सा आकर शर बढ़ा मेरा जद्दपी मैं महारास्ट गुजरात राजस्थान बेंगॉल जितने भी प्रदेश हैं सब प्रदेश मुझे बहुत पसंद हैं मैं हर प्रदेश की भाषा को बहुत सम्मान करता हूँ और मुझे सच में बहुत अच्छा लगता है गुझरात जाओ तो लगता जरनी सचा急 को बीदी असाम जाओ तो यह अच्छा नहीं लगता पैंचछ बी प्रदेश जाता हो मुझे हर प्रदेश बहुत रेम मिलता है मुझे तो बस वही दिए हुआ है तो शुराल सुख देए लेकिन जब सबस्क्राल दुख देने लगे दुख सस्सूराल कैसी दे रही है या तो सिस्सूराल कि सुख ही नहीं हो और यह तो तुम्हारा बिवां हो थाय दे… वो बाती निये बन पा रही, कभी हाँ, कभी ना, कभी पूरी तरह से ना ही, सब होगा, शादी नहीं होगी ऐसे किसी भी कंडिशन में ससुराल आपकी अपनी हो जाए आप अपने जीवन में खुशाल हो जाए आपके जीवन की हर तकलीफ पूरी तरह से तुम हो जाए उस पर हम प्रेट न कर लें एक अच्छा कवित याद आ रहा है ससुराल को लेकर के ये पहुना ये है मिध्जिले में रहुना भजन है बगवान राम का बगवान राम की ससुराल में सखियाँ थोड़ा हासी मजात में कहती है पहुना कहते है दमाद और जीजाग तो एपहुना ये है मिठीले में रहूना जोने सुखबा ससुरारी में तोने सुखबा कहूना एप हुना ये है मिठीले में रहूना बढ़िया बात इसके आगे बोले क्या होगा यहारे में से बोले रोज सबेरे इतर मिलके चंदन चंदन इतर लगा करके सेन हवाई दू एक महीना के भीतर करिया से गोर बनाई दू जूट कहत ना बानी तनिको जूट मत समझना है इसे मौकाए को देवुना एक पहुना ये मिठिले मेरा हुदा ये तो भजन है ये तो एक भाव है लेकिन सब दिमान में ससुराल में यही दूलार मिलता है दोनों तरफ से जब बच्चियां ससुराल जाती है तो सास ससुर और पूरे परिवार से इसी प्रकार का हास से परिहास बिनोर आनंद आमोद ये सब मिलता है ऐसे बच्चे जब ससुराल जाते हैं तो मिलता है और ऐसा नहीं हो तो सिच्विशन ऐसी ना बने तब बहुत दुख हो दा है खास तोर से उन माबाप से जड़ा पूछना जिनके बच्चे अपने ससुराल में दुखी ह हास तोर से बच्चों को पूछना जिनका पूरा का पूरा जीवन नरकतुली होता जा रहा है बहुत बिडब बना है पारिवारिक न्यायालाई में अभी थोड़े दिनों के लिए एक मुझे कोई पद दिया गया आजकल एक नया संदर्भ है जिसमें मिडियेटिंग में भी जाए जाता है मतलब आप केस कर रहें उससे पहले आपको समझाया जाएगा कि आप ऐसा ना करें उसमें किसी संदर्भ में मुझे भी कुस्टित के लिए लगा आप सच मानिये में ऐसे केसे ऐसी बाते ऐसी चीजे मुझे लगा मैं बिल्कुल भीस लाया करी करी नहीं हुआ कि अधार जुड़कर वापस आगे हैं एक तो फड़ा समया भाव भी था पर इस्तितियां बहुत बेशन हैं आप सच्मान ये पारिवारी क्ण्यायाले में केसे जितने पहले थे उससे एक हजार प्रसेंट वड़े थाउजन प्रसेंट वड़े और ये बढ़ता जा रहा है कि इतना ही नहीं है विवाहों प्राल्प जब आपके संस्तर कबढ़ जाते हैं या किसी ऐसे प्यक्ति के साथ आपका दिल लग जाता है जो विवाहित है चाहे स्त्री हो चाहे प्रस्ट हो सिच्वेशन बहुत पोस्ट है किसी भी चीज को अब देखो ये सब सुनकर के बहुत सारे लोगों को लग रहा होगा ये सही है ये गलत है साहब दूर से बैठकर सब सही और गलत लगता है जब तुम स्वेम सिच्वेशन में होगे न तो सिर्फ और सिर्फ सही ही लगेगा मैं हर तरफ पक्ष में वहां के पश्चात भी तुम्हें तकलीफ है तो मैं हूँ ना तुम्हारे साथ मैं पूरी टटस्ता के साथ ये बात कहता हूँ पूरी बुजोर तरीके से पूरी की पूरी जम्मेदारी के साथ ये बात कहता हूँ तुम्हारी शादी के बाद ही अगर समस्या है तुम किसी द्वाहित से भी अगर प्रेम करते हो तो मैं आपका पूरा साथ दूँगा एक दम पॉइंट पर सेलमेशन नहीं नहीं है साथ दूँगा का मतलब यह मत समझना मैं गलत होने दूँगा हो सकता है, मैं बना करूँ और हो सकता मैं आगे बढ़ने को को situation मैं नहीं ग्रहनक्षत्र रिसाइट करेंगे तुम्हारे भाग में, तुम्हारे प्रारब्द में तुम्हारी किस्वत में क्या है उसे देखकर तुम्हे एडवाइस किया जाएगा पूरा रिसर्च किया जाएगा हम आपके साथ पूरी की पूरी इमानदारी से रहना चाहते है जरूरी नहीं कि हर बार हम तुम्हें हां कहें कुछ दिलाए ही दे कभी-कभी नहीं भी दिलाएंगे पर सच मानना बिना पाए भी आप इतना खुस होंगे जितना पाकर लोग खुस नहीं होते होंगे जो बीना पाए हमारे पास जो अंदर 5% लोग है आप सच मानना वो अंदर 5% लोग भी हमारी उराई नहीं करते हैं पता है क्यों उन्हें भी बहुत कुछ मिला है हाँ हो सकता है कि उन्हें अंदर 5% मतलब सो में 95 काम तो ही जाते है 96-97 भी होते हैं एक आद दो पर 3-4 परसेंट हैं जो के काम नहीं हो पाते हैं उनकी बात करना हूँ कि उनको मैं नहीं दिलाता है होता है लेकिन सच मांना कि वो कुछ दिन अंतराल होता है तो नहीं समझ में आता है उनके सामने वह पूरी इधारत इस स्तथी आती और ये बात के वाल कहीं नीजाती है हम सभालते हैं वहां से लेके वहां तक फ्रॉंग बिगनिंग हम कमांड करते हैं चीजों को आपको वो पूरी की पूरी यात्रा इतनी सहज लगेगी आप कब चीजों से बाहर आ जाएंगे आपको बता ही नहीं चलेगा यहीं तुकार है कि भले ही 5% का दरका है पर को बता तो यह ना काम तो भी कर लेगी आज किसी भी सिच्वेशन में तुम्हारा दिल बेकावू है तुम नहीं समाल पा रहे हैं अपको तुम्हारे रिच्टे सच में बुस्ट हो रहे हैं आज के आज तो ठीक कर सकते हो एक लोटे के जुनत है ची अज आपके अशुराद सब अच्छा हो गिया डो महीने के बाद उन्होंने मुंसे बाद ही कि कुसे मिलने भी एए और माफी भी मंगी ब्लाव लूइ ऐसे लूति हो गई है। इसे ढ़िशित अट्सबग और बहुत थैंकियू बूरुसी हो ज़ता हे है हुँन्हानि उपन तुम्हारी दुनिया भर की चीज ठीक होगी है तुम आये तो पता है क्या हाल था तुम्हारा और आज सर्चमेशन परिवर्टित होती है इसमें तुम्हारा शद्धा तुम्हारी विश्वास की बड़ी जरुरत होती है जैसे जैसे तुम आगे बढ़ते हो तुमने से ठीक हो भरोसा रखो जैसे चला रहा हूं तुम चलने की आदत डालो फिर देखना सब ठीक हो जाएगा आपके अपरे धाम में 8 जुलाई से 19 अगस्त तक एक महायग्य का आयुजन किया जा रहा है इसमें जिन भी लोगों का काम अभी तक नहीं हुआ है जो बहुत परेशान है जिनके जीवन में हर हाल में उनको अपना प्रेम अपना संबंद अपना रिस्ता अपना रिलेशन ठीक करना है वो सीधा संबलित हो सकते हैं इस महायग्य का विशेश प्रेयोजन है आपके जीवन में हर हाल में आपको जिताना इसमें प्रात्मिक्ता है सवा करोण पार्थिर्शिव लिंगों की तूजा अने को अन्या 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 कारिक्रम भी इसमें संपादित किये जा रहे हैं इस यग्य में आप तत्काल तोर पर अपना नामांकन करा लें क्योंकि बहुत कम लोगों को हम इसमें समलित कर पा रहे हैं हमारे पास बहुत जादा पात्रा में लोग हैं आपको पता है कि आपके परिबार में बहुत बड़ी संख्या में लोग जुड़े हैं मैं चाहता हूँ कि आप जल्दी से जल्दी अपना नामांगण कराएं, इसमें आप वही लोग नामांगण कराएं, जो इस यग्य में, इस काल के मद्ध में किसी भी दिन आकर संब्लित को सकें। इसमें सबसे बड़ी प्रात्मिक्ता यही है कि आपको शशरीर आ करके सम्मलिथ होना है। जैश शिब शार्म कर रहे हैं और एक नीबू आपस में एकी सुई के साथ चुभा के बाल दीजे और लोटे के अंदर बहुत सारा कपूर रख करके जला कर बंद कर दीजे ये काम खुले में कीजिएगा बंद करते समय अपनी इक्षा अपना मनुलत अपनी जो भी बात है वो कह दीजिएगा और थोड़ा दूर रहेगा कदाचित हो सकता थोड़ी आवाज बड़ी हो आवाज होगी इसमें कोई संदेह नहीं जब अच्छे से जलने लगे तब बंद करना जलबाजी नहीं करना और ये एक ऐसा टोटका है ऐसा सिस्टम है कि जब आप जला के बंद कर रहे हो तो आपको एक शब्द बोलना है ओम बीं हीं प्लीं बीं हीं और प प्लीं पा के उपर ई की मात्रा है प्लीं ऐसा बोलना है ये बोल के आप हट जाएगा और कोशिश करिएगा कि उदर देखे नहीं आप जैसी ही थोड़ी बहुत भी आवाज हो आवाज जितनी ज़्यादा काम उतनी जलबी करके देखिए अत्व प्रयोंग है बिल्कुल आश्र्य करने वाला उपाए है और आपके जीवन को टतकाल ठीक करने वाला उपाए है क्या चाहिए साथ में शद्धा विश्वास लेकीन निरंतरता अगर ये सब तुम रखते हो तो तुम्हारी जीत सुरिश्चत है कोई नहीं काच सकता है सब्सक्राइब संदरबनिये हरा आध्य गंटे में पड़ाम करके पानी बीजिये अपना भूत ख्याल रखें मैं हून तुम्हारे साथ क्यों रोते हो क्यों परिसान होते हो क्यों हो नेगेटिव क्यों लटा सिदा सोचते हो प्रिविस लाइट बताने के लिए मना किया है आपको किसी भी सुरत में पैसो का आदान प्रदान नहीं करना, बस अपना ध्यान रखो, जैसे चला रहा हूं वैसे चलते जाओ, फिर देखो तुम्हारा सब कुछ ठीक हो जाएगा, धन्यबाद, तुम पिश्वास करते हो, यकीन करते हो, मेरी बात मानते हो, समस्ते हो, इसल ओम नमस्ति भाइ